हेलो डीजी, कैसे हैं आप?
गाइस मैं एकदम बढ़िया हूँ और मेरा फ़ोन जो है वो भी एकदम हेल्दी है, एकदम फर्स्ट क्लास है और इसको बस ऐसे करने का ही मज़ा आता है। और बेसिकली अभी जो मज़ा है वो आने वाला है आपके सवालों का जवाब देते हुए, because जो भी आपने सवाल पूछे थे यूजिंग हैशटैग बोलो गुरुजी, उन सभी के आपको जवाब मिलने वाले हैं इस Sunday tech Masala एपिसोड में। तो देखते हैं क्या सवाल हैं और क्या उनके जवाब मिलते हैं। जल्दी से आगे बढ़ते हैं, चलिए शुरू करते हैं।
पहला सवाल है लैम्बॉय की तरफ से, वो कह रहे हैं same specs PCs with different prices, one is HP mini PC and the other is tower CPU, which one should I buy for normal daily usage?
यार जो सस्ता मिलता है वो ले लो, because uh, अगर बताऊं परफॉर्मेंस की बात तो थोड़ा मिनी पीसी के अंदर कूलिंग वूलिंग को लेकर थोड़ा इशू होता है। टावर पीसी में ज़्यादा ज़्यादा जो है वो आपको वो मिल जाता है, क्या बोलते हैं उसको, स्पेस, तो वो एक वो है। अनलेस आपको एकदम हैवी काम करना है तो आप टावर लो, अदरवाइज जो सस्ता मिलता है वो ले लो, because spec same है तो एक्सपीरियंस भी परफॉर्मेंस भी मोर और लेस सिमिलर रहने वाली है।
लॉर्ड देव माल्या कह रहे हैं I have a budget of around 3.5 lakhs and I want an ultimate gaming laptop, please suggest one.
Alien ware का मॉडल ले लो जो आ रहा हो उस प्राइस में, मतलब मज़ा आएगा बहुत गेमिंग के अंदर।
उज्जवल जानना चाहते हैं टेस्ला मॉडल पाई के बारे में कुछ बताइए प्लीज।
सब फर्जी है जो ये सारे रूमर सुन रहे हो ना भाई, अभी के लिए कुछ कंफर्म है नहीं, किसी ने बोला नहीं है, अभी रुको ना। टेस्ला के स्मार्टफोन की बात कर रहे हो आप तो मतलब होल्ड ऑन, जब भी अनवील होगा तो आपको पता है सबसे पहले कहाँ दिखेगा आपको वो, तो अभी के लिए रुक जाओ, थोड़ा सब्र करो, देखते हैं फ्यूचर में टेस्ला का स्मार्टफोन जब आता है तो क्या किस प्राइस, क्या पूरा पैकेज रहता है बेसिकली।
ईशान कह रहे हैं क्या मैकबुक में ऑफिस वर्ल्ड सॉफ्टवेयर फ्री है?
भाई मैकबुक में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो है वो तो फ्री नहीं है, लेकिन उसके बिना भी अगर हम बात करते हैं तो Apple के अपने इक्विवेलेंट्स हैं, जैसे Apple का पेजेस है, Apple का नंबर्स है, और ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं Apple के, इसमें आपका काम चल जाता है अगर आप चाहो तो। लेकिन अगर आपको प्रॉपर माइक्रोसॉफ्ट वाला ही चाहिए तो उसके लिए तो आपको फिर लाइसेंस लेना पड़ेगा, उसके पैसे आपको देने पड़ेंगे।
प्रिंस कह रहे हैं Guruji, as you have tested all the devices, what do you think, where does the camera of Vivo X100 Ultra stand among 16 Pro Max, S24 Ultra and Pixel 9 Pro Plus? Rank them according to you.
यार सबसे ज़्यादा वर्सेटाइल कैमरा अगर मैं बोलूँगा, मतलब वर्सेटाइल इन द सेंस कि ओवरऑल ऑलराउंडर, तो iPhone को बोलूँगा। पिक्सल काफ़ी जगह पे बहुत अच्छा काम करता है, बट पोर्ट्रेट मोड में थोड़ा सा फीका पड़ जाता है। S24 Ultra जो है उसके अंदर पोर्ट्रेट बहुत अच्छे आते हैं और जूम रेंज उसकी फिनोमिनल है। वीवो के पास में जो एडवांटेज है वो है जाइस वाले मोड्स का, मतलब वो जो एक पोर्ट्रेट मोड में आपको एक अलग सा फ्लेवर दिखता है ना वीवो के फोन्स में, वो उसका एडवांटेज है। तो हर एक के अपने अपने प्रोज एंड कॉन्स है, ऐसा मैं एक लिस्ट में रैंक नहीं कर सकता हूँ, बट अगर आपको केवल एक फ़ोन चाहिए तो मैं iPhone 16 प्रो मैक्स बोलूँगा। अगर आपको एक बहुत अच्छा पोर्ट्रेट और AI फीचर्स और वो सब कुछ चाहिए तो सैमसंग S24 Ultra है। और अगर आपको स्पेसिफिकली पोर्ट्रेट्स में वो इफेक्ट चाहिए थोड़ा सा आर्टिस्टिक टाइप का, तो वीवो वाला अच्छा फ़ोन है, but not necessarily a complete allrounder smartphone. और पिक्सल फ़ोन जो है वो फन अच्छा है, मतलब it is, ऐसा नहीं बोलूँगा कि पिक्सल का कैमरा ख़राब है, बट पोर्ट्रेट मोड में थोड़ा गूगल अभी पीछे चलता है as per my experience.
Gautam जानना चाहते हैं, should I buy iPhone 16 Pro at 89K in exchange offer by exchanging iPhone 13?
iPhone 13 आप एक्सचेंज करके 89 में आपको मिल रहा है, नया आता है एक उन्नीस का, मतलब आपको iPhone 13 तीस हज़ार का बिक रहा है। तो यार आपके ऊपर कॉल है कि आपने iPhone 13 लिया कितने का था। वैसे तो तीस हज़ार जो है वो ठीक ही रीसेल है iPhone 13 की, इससे ज़्यादा आपको एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। एक्सचेंज करके अगर आपको मिल रहा है और if you have the budget then definitely it's a good upgrade. thirteen से 16 प्रो में तो डेफिनेटली बहुत एक मेजर अपग्रेड आपको मिलेगा।
शैडो शीरो जानना चाहते हैं difference between Samsung S24 and S24 FE।
यार S24 एक प्रॉपर फ्लैगशिप स्मार्टफोन है, S24 FE एक टोन डाउन वर्जन होता है, बट सैमसंग सारी चीज़ें एसेंशियल जो हैं वो जोड़ देता है अपने FE series के अंदर। मतलब नो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो कैमरा, डिस्प्ले, बैटरी, डिज़ाइन, बाकी फीचर्स, AI features, this that. तो FE के जो यूजर्स हैं ना वो टारगेटेड हैं वो लोग जिनको फ्लैगशिप वाला मज़ा चाहिए बट एक अलग थोड़ा सा फ्लेवर चाहिए, मतलब you know एक लेवल हल्का नीचे, जैसे टैब S9 FE की अगर हम बात कर लेते हैं या FE series के जो फोन्स होते हैं, तो ये है, मतलब अगर आपको एक प्रॉपर प्रॉपर फ्लैगशिप चाहिए तो S24 है, लेकिन अगर आपको चाहिए कि थोड़े कम बजट में मिल जाए लेकिन मज़ा ऑलमोस्ट एकदम वैसा वैसा इस तरह से मिल जाए हमको, तो S24 FE is the right choice then.
Technology knowledge जानना चाहते हैं iPhone SE 4 का एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट और एक्सपेक्टेड प्राइस क्या हो सकता है?
यार मेरे ख्याल से प्राइस जो है वो होगा पचास हज़ार, ऐसा मैं अज्यूम कर रहा हूँ, because अगर फोर नाइन्टी नाइन डॉलर्स का यूएस में आया तो इंडिया में उनचास हज़ार नौ सौ आप समझ लो उस चीज़ को, तो पचास हज़ार का पड़ने वाला है। रफली रफली मैं इसको समझता हूँ, हो सकता है पैंतालीस का हो, हो सकता है पचपन का हो, बट पचास पकड़ लेते हैं। और जो लॉन्च डेट है, मतलब टाइमिंग है, मेरे ख्याल से अगले साल अराउंड मार्च के आसपास।
सोहम जानना चाहते हैं, is the newly launched Lava Agni 3 at 20K a good deal considering the specs to be used as a secondary phone?
अरे डेफिनेटली भाई बहुत अच्छा फ़ोन है बीस हज़ार के अंदर एक ऑल टुगेदर, और स्पेशली अगर आप सेकेंडरी फ़ोन की बात करते हो उस पॉइंट ऑफ व्यू तो और अच्छा है, क्योंकि आपको ज़्यादा महंगा फ़ोन लेने की जरूरत नहीं है एज अ सेकेंडरी फ़ोन, और बीस हज़ार में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग पैकेज बना के दिया है लावा ने।
कृष्णा पूछ रहे हैं, why MacBook Air M1 is still considered good in its segment even after changing technology?
यार I know कि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है मैकबुक एयर M1 को लॉन्च हुए, मतलब 2020 में लॉन्च हुआ था, सोचो अभी 2024 का एंड है, मतलब 2020 से 21, 22, 23, 24, 4 साल पुरानी मशीन है ये। बट Apple ने जो एक्सपीरियंस दिया है ना ओवरऑल वो बहुत अच्छा है, it is very well optimised, काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है, और आज भी जो प्राइस टू वैल्यू रेशियो है उसका वो बहुत अच्छा है। That's the reason कि हम आज भी बोलते हैं कि मैकबुक M1 एक बहुत अच्छा लैपटॉप है।
हार्दिक कह रहे हैं मैं दो लैपटॉप्स के बीच में कंफ्यूज हूँ, Asus ZenBook 14 OLED and Galaxy Book 4 Pro 360। थोड़ी बहुत एडिटिंग करनी है और बेसिक मीडिया मल्टीमीडिया के लिए चाहिए।
यार कोई भी ले लो, बेसिकली आपको अलग-अलग फॉर्म फैक्टर का वो जो है डिफरेंस मिलेगा। गैलेक्सी बुक 4 प्रो 360 में आपको एक अलग फॉर्म फैक्टर मिलेगा, ज़ेनबुक ओलेड आपको एक अलग एक्सपीरियंस देगा, बट जो गैलेक्सी बुक 4 प्रो 360 है उसके अंदर भी आपको एमोलेड स्क्रीन मिलता है। तो ब-, मतलब स्क्रीन पॉइंट ऑफ व्यू से तो सैमसंग आपको पता ही है कितना अच्छा मिलेगा experience. Depends on your, uh, choice कि आपको फॉर्म फैक्टर कैसा चाहिए, मोर और लेस आपका एक्सपीरियंस सिमिलर सा ही मिलने वाला है।
मोहित कह रहे हैं my budget is 70K, which one to buy? My priority is camera and performance. iPhone 15 versus Samsung S24 versus Vivo X100 Pro for at least 3 to 4 years of use. I am going to buy phone in February, so can you select S25 also?
हम्म, मोहित भाई पढ़ाई में ध्यान लगाओ, थोड़ा फोकस करो लाइफ में। अक्टूबर का महीना है, फरवरी में फ़ोन लेना है और आप अभी से टेंशन में जो है वो घूमे जा रहे हो, तो लाइफ में कैसे काम चलेगा यार। मतलब मैं हमेशा बोलता हूँ ना यार, फ़ोन को फ़ोन की तरह समझ लो ना, उसको आप इतना अगर हाई वैल्यू आइटम बना लोगे अपनी लाइफ का तो फिर लाइफ में आगे कैसे बढ़ोगे। फरवरी में फ़ोन लेना है तब सोचना ना, एस ट्वेंटी फाइव जब आएगा तब मालूम चल जाएगा उसके अंदर क्या आना है क्या नहीं आना है, this that. अभी से कंफ्यूजन किस बात का है? मतलब ये तो वाली बात हो गई कि मेरे को नींद नहीं आ रही है सोचते हुए कि यार यूएस में प्रेसिडेंट कौन बनेगा यार, ट्रंप बनेगा कि कमला हैरिस, कि क्या यार इलेक्शन होंगे क्या होगा। अरे जब होंगे तब मालूम चल जाएगा कौन बन रहा है प्रेसिडेंट। तो वो वाली बात है कि फ़ोन जब लेना होगा तब सोचना ना, अभी क्यों आप मतलब।
यतिश कह रहे हैं मेरे पास iPhone 15 एंड आईपैड 10th जेन है, मैं कौन सा मैक लूँ फॉर कॉलेज इकोसिस्टम कंप्लीट करने के लिए?
यार अगर आपका बजट आपको अलाउ करता है तो मैकबुक एयर एम टू ले लो, एम टू आपको काफ़ी एक अच्छी इंटरेस्टिंग डील मिल जाएगा। अगर आपको एकदम ही टाइट बजट है तो फिर तो एम वन पे जाना होगा आपको, लेकिन एम टू ले लो मैकबुक एयर, आपको ओवरऑल एक अच्छा एक्सपीरियंस मिल जाएगा आपके आईपैड, आपके मैकबुक और आपके iPhone के साथ।
जेफ जानना चाहते हैं I had purchase CMF phone 1 for my grandmother in BBD sale, is it the best phone under 15K?
Yes, जी हाँ। और अगर बेस्ट नहीं भी है ना, आपने एक बार फ़ोन ले लिया है तो फिर वो उसको बेस्ट ही समझो, because otherwise अगर इस उसमें रहोगे ना थॉट में कि यार ये लिया अब सही तो नहीं लिया, थोड़ा गलत पड़ गया, this that, कोई नहीं फायदा इन चीज़ों में। Because अक्सर क्या होता है, आपने एक बार फ़ोन ले लिया, फिर आपने कहा अरे इसकी तो प्राइस यार थोड़ी और कम हो गई, अब लेना तो ज़्यादा मज़ा आता है। मतलब हम अपना ही खून जलाते हैं अपने ही थॉट्स के बीच में। बट इन अ नटशेल आपने जो फ़ोन लिया है सी एम एफ वाला फ़ोन पंद्रह हज़ार वाले प्राइस ब्रैकेट में, अमेजिंग फ़ोन है और काफ़ी अच्छी चॉइस करी है आपने।
हितेश जानना चाहते हैं 3 words to describe where the technology is going forward in future.
Future में, फ्यूचर में यार टेक्नोलॉजी मुझे लगता है ज़्यादा और यूजफुल होगी और ज़्यादा ईजी होगी और ज़्यादा इम्पैक्टफुल होगी। I think ये होना चाहिए।
Curious के जानना चाहते हैं, do you think that we can make humans reach Mars by 2050? And one more question, what is the best laptop for content creation according to you?
यार best laptop for content creation depends आप किस स्केल पे हैं और आपका बजट क्या है। मैं तो बोलूँगा मैकबुक ले लो, लेटेस्ट वाला, 16 इंच वाला, this that, 8 lakh का आता है, but not necessarily you need that. तो it all depends कि आप कहाँ फिट होते हो। हो सकता है आप वो काम फ़ोन में ही कर सकते हो, हो सकता है आपको एक बेसिक लैपटॉप ही बहुत हो, हो सकता है आपको एक इंडिपेंडेंट, मतलब इसका कोई फिक्स जवाब हो ही नहीं सकता, because अगर आपने बेस्ट बोला है तो फिर मैं बोलूँगा 8 लाख वाला लेना मैकबुक, जिसमें 8 टीबी की एस एस डी हो और एक सौ अट्ठाईस जी बी की रैम हो और सब कुछ हो, मतलब फिर लेकिन you know you get the answer. जहाँ तक बात है इंसान के मार्स से पहुँचने की 2050 तक, मुझे लगता है कि यार पहुँच जाएंगे, बट, uh, जैसे हम प्लान कर रहे हैं कि ऐसे कॉलोनीज बन जाएंगी और वो सब, वो I think मेरे ख्याल से 2050 तक तो नहीं होगा, उसमें शायद और टाइम लगेगा। बट हाँ, ह्यूमन लैंडिंग तो I think हो जाएगी 2050 तक, वो चाहे 10 लोग पहुंचे, 5 लोग पहुंचे, 2 लोग जाएं, 2-4 चक्कर लगाएं, इस टाइप से ह्यूमन मिशंस हो जाएंगे। बट, uh, प्रॉपर मार्स पे कॉलोनीज बना के जो हम प्लान कर रहे हैं कि हाँ we will end up moving to Mars, उसमें तो अभी टाइम है, वो 2050 तक तो I don't think कि हो पाएगा।
लास्ट क्वेश्चन है यतिश की तरफ से, वो कह रहे हैं आपने क्या-क्या लिया सेल में?
अरे नहीं यार, मैंने कुछ नहीं लिया सेल में, जस्ट किडिंग गाइज, <laughs> मतलब नहीं सही में कुछ नहीं लिया। सेल uh, जो है वो कई बार ना पता है क्या होता है आज के डेट में ना, वो इतना एक्साइटमेंट लेके नहीं आता। मतलब there was a time जब लगता था कि हाँ यार वाकई में डील्स बहुत अच्छी मिल रही है, बट आजकल क्या लगता है ना वही वो प्राइस को कट करके और वो प्राइस डाल के, और फिर लगता है कि यार ज़्यादा कुछ डिस्काउंट्स तो है नहीं, बस वही घुमा फिरा के बातें चल रही हैं। तो और एज सच मुझे कोई ज़रूरत भी नहीं थी कुछ स्पेसिफिक आइटम लेने की, जिसके लिए कई बार ना आप ढूंढते हो कि हाँ मतलब सेल में ये वाला आइटम जो है मुझे लेना है एंड I am waiting कि हाँ जब सेल आएगी तब लूँगा, this that. तो मेरा ऐसा कुछ सीन था नहीं, तो इसलिए मैंने मतलब I didn't buy anything this year sale.
That's it.
Okay, तो गाइज यही थे आपके सवालों के जवाब जो भी आपने पूछे थे यूजिंग हैशटैग बोलो गुरुजी। अगर आपका कोई और सवाल है नेक्स्ट वीक वाले एपिसोड लिए तो you know कि क्या करना है आपको, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, आप ट्विटर जाके ट्वीट कर सकते हैं, केवल आपको यूज करना है हैशटैग बोलो गुरुजी। मैं आपसे मिलता हूँ अगले एपिसोड में, फिलहाल में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।